प्रदेश की राजधानी में ग्रह मंत्री नरुत्तम मिश्रा ने प्रेस वारता का आईजन किया जिसमें उन्होंने कोविट, ऑक्सिजन और प्रश्चिम बंगाल पर बात की भपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट मनलब संख्या धीरे धीरे नियंत्रम में आती जा रही है कल आप से जब मैंने निजी अस्पतालों की जिक्र की थी मैंने आप से एंबूलेंस के रेट करने की कल सुबह जिक्र की थी कल आपने देखा भी होगा कि कल निजी अस्पतालों के लिए हमने तीन लोगों की समिती बना दी संजय दिवे प्रमुक सचिम प्रतीक हजिला प्रमुक सचिम और संजय गोयल प्रमुक सचिम कोई भी दिक्कत किसी व्यक्षी को आती है कोई सुझाव, कोई जानकारी देना हो तो इन अधिकारीों को सीधा वो दे सकता है लेकिन किसी कीमत पर भी लूट नहीं मचने दी जाएगी गरीब के साथ अन्याय नहीं होने दिया जाएगा ये सकार संकल्प बद्ध है इसके लिए कुछ तो भी रेट, कहीं तो भी रेट ऐसा नहीं होना चाहिए और इस तरह के सुझाव भी अब चिंतन में ले लिए गए है एम्बूलेंस की रेट का कल बताया था 10 किलो मीटर तक 250 रुपए और उसके बाद 20 रुपए प्रती किलो मीटर के हिसाब से शेहर के अंदर होगा ग्रामीर में 20 किलो मीटर तक 500 रुपए और उसके बाद 20 रुपए प्रती किलो मीटर होगा और इसके बाद में जो वेंटीलेटर ऑक्सीजन बैड आदी वाली रेट है वो अलग होगी ये एंबूलेंस का मूल रूप से क्राइटेरिया था मुख्यमंत्री जी ने कल जो समीक्षा की थी उसमें गाओं पर विसेश ध्यान हम सने सने फोकस करते जा रहे हैं हमारे जो वालेंटियर हैं उनको भी आज मुख्यमंत्री जी स्वयम नीचे ग्रामीन होंगे, सी ओ होंगे, सी एमो होंगे, एस पी होंगे, कलेक्टर होंगे, पी एस होंगे, मानी मंत्री जो आपने हाकार ऑक्सीजन का सुना होगा, आज भी हम सर प्लस में ऑक्सीजन के छेत्र में हैं और इसलिए वो वाली दिक्कत अब खतम सी होती जा रही है, ऑक्सीजन के अभाव में हिलाज की अभाव में कोई दम न तोड़े सरकार पूरी मुस्तेदी से इस काम को कर रही है करोना के करोना कर्फियू के धीरे धीरे करोना की चेंड तूटने के परणा हम अब सामने दिखाई देने लगे और इसका जीता जाकता उधारण वही है कि एक समय ऐसा आय काने के लिए करोना के के लोग कहीं इतने न हो जाएं कि हमें रेल के डिबों के अंदर सिप्ट कराना पड़े और आप पिछले आठ दिन में देखेंगे एक भी व्यक्ति को वहां नहीं ले जाना पड़ा है अस्पतालों के अंदर परियाप्त विवस्ता मद्यप्रदेश क को ऑक्सीजन के छेत्र में आत्म निर्वर बनाने के लिए ऑक्सीजन प्लांट लगना प्रारंब हो गये हैं यहां तक कि बड़ी बड़ी जो पंचायते हैं उन बड़ी बड़ी पंचायतों में भी ऑक्सीजन के प्लांट हैं पंचायत से मतलब मेरा बड़ी बड़ी तैसी ऐक मेहने की अंदर हमारे कई ऑक्सिजन प्लांट काम करने लगेंगे और कई विले हमारे आत्म निरभर हो जाएंगे ऑक्सिजन के छेट میں गरिबों के रासन मिले कोई दिक्वत आए जैसा रासन कहा गया है तीन महीने तक निसुलक दो महीने तक मानी प्रदानमंत्री जी ने कहा है ऐसे पर हैड दस किलो रासन पर व्यक्ति को मिलेगा परिवार में पांच लोग हैं तो पचास किलो रासन उसे मिलेगा जो अपने आप में काफी राहत भरी बात है आज देखो आप पूरी विवस्ता है अब पोर्टल पर जो आएंगे और पोर्टल जब मैसेज बेज़ता जाएगा और लोग तीका कराने आते जाएंगे तो कोई अबेवस्ता नहीं होगी एक साथ में सारे लोग आ जाएंगे जिनने रेजिस्ट्रेशन कराए हैं तो अबेवस्ता होगी अब इस बीमारी बेसाइटा पर भी फोटू कि विचवाना जाते हैं डेडोरा पीटना चाहते हैं मैंने खुद ने अपनी चेतरे में दिये अगर उनको विश्वाद नहीं तो कलेक्टर से पूछ ले मेरे लेटर है के नहीं लेकिन ये डेडोरा पीट रहे हमारे विदायक दे रहे हैं बस इतना ही सांतर है पश्वमंगाल की जिस तरह की हिंसा आई है जिस तरह से सैना के जवानों के जिस तरह से भाजपा कारी करताओं के आग जनी लूट हत्या बलातकार अब कमलना जी का क्या कहूं ये वही कमलना जी है जो मानी संज्य गानी जी के इमर्जेंसी के साथ ही है ये वही कमलना जी है जिनका नाम 84 के दंगों में आ गया था अभी भी साहिब निया एले में विचारा दीने कुछ मामला उसका तो सभाविक रूप से उनकी निता ममता बनर जी तो होंगी ही इसलिए इन्दौर और मद्धिपर्देश में बुला रहे हो राहुल जी की बात तो वो बैसे भी स्वयम नहीं मानते इसलिए विकल्प को हो सकता है ढून रहे होंगो और उन्हें वो हिंसक प्रवर्ती में कहीं विकल्प नजर आ रहा हो जी 23 में हैं कबल सिब्बल जी कमलना जी ममता जी की तर्चर्चा कर रहे हैं कांगरेस की चिंता नहीं कर रहे हैं कमलना जी भाजपा की तो चिंता करते हैं कांगरेस की चिंता नहीं करते यही उनकी बिसेश्टा है वो जहां रहते हैं वहां को छोड़के बागी सब की चिंता करते हैं कांग्रेस आज बद्देप्रदेश में इस हाल में जो आ रही है वो इनी की वज़े से आ रही है अब कपिल सिंबल जी ने कौन सी गलत बात कही है आप सोचो पश्चिम बंगाल में डबल जीरो आ गया और रावल जी के रहते हैं आएम हैपी जाना मी हैपी क्या लिखाता वो टूइट पर अब जहां पार्टी चवालीस से जीरो पर आ जाया और अगला राष्टी पूर राष्टी अद्देश हैपी हो जाया उस पार्टी का तो बगवानी मालिक है फिर हमसे कहेंगे कि हमने कहा था कि कांग्रेस मुक्त भारत अब हमारा क्या दोस है आसाम में कम हो गए पश्चमंगाल में कम हो गए किरल में कम हो गए तमिलनाडू में कम हो गए कांग्रेस पांडिचेरी में कम हो गए कांग्रेस लेकिन उसके बाद भी अगर हैपी है तो रहें हम जा कर सकते हैं सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें